चिकन में सिर्फ एक कच्चे अंडे डालकर देखिए, तैयार होगी ऐसी अमेजिंग सुपर से भी ऊपर टेस्ट वाली डिलीशियस रेसिपी कि मेहमान भी पूछेंगे कैसे बनाया।
तो फिर देरी किस बात की, चलिए फटाफट से मिलके बनाते हैं इस मज़ेदार सी रेसिपी को।
तो चिकन की इस सुपर से भी ऊपर टेस्ट वाली एकदम नई यूनिक रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है साढ़े सात सौ ग्राम चिकन और इसे अच्छे से क्लीन एंड वॉश कर लिया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक कच्चा अंडा फोड़ करके और अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून नमक या फिर चिकन के टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। फिर इसमें ऐड करेंगे नींबू का रस। तो मैंने यहाँ पे आधा नींबू लिया है और इसके बीज को मैंने पहले ही हटा लिया है। अब इसके रस को अच्छे से निचोड़ते हुए इसमें ऐड कर लेंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यानी ऐसे हाथों के हेल्प से अच्छे से सारी चीज़ों को मिला लीजिएगा जिससे कि चिकन पर अच्छे से इन सभी चीज़ों की कोटिंग हो जाए। तो फ्रेंड्स, चिकन की तो आपने कई सारी रेसिपीज़ बनाकर खाई होगी, एक बार मेरे स्टाइल से यानी कि इस नए स्टाइल से चिकन बनाकर देख लीजिएगा फ्रेंड्स, गारंटी से कहती हूँ इस रेसिपी के फ़ैन हो जाएंगे आप। तो यहाँ पे मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है, यानी चिकन पर अच्छे से सारी चीज़ों को लगा लिया है। अब हम इसे पंद्रह से बीस मिनट साइड में रख देंगे मैरिनेशन के लिए। तब तक फटाफट हम मसाला रेडी कर लेते हैं। तो इसके लिए एक मिक्सर जार में ऐड करेंगे एक चम्मच धनिया, आधा चम्मच जीरा, बारह से पंद्रह काली मिर्च के दाने, दो छोटी इलायची या हरी इलायची, दो लौंग और एक इंच दालचीनी के टुकड़े। फिर इसमें ऐड करेंगे एक इंच अदरक के टुकड़े, दो हरी मिर्च और पंद्रह से बीस छीली हुई लहसुन की कलियाँ। एक मीडियम साइज़ के टमाटर को ऐसे रफली चॉप करके ऐड कर देंगे। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और मसालों को पीस करके एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार करेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, मसालों को मैंने पीस लिया है। अब आप सबसे पहले मसालों का टेक्सचर देख लीजिए। मसालों को हमें इस तरीके से एकदम महीन पीसना है, दरदरा नहीं पीसना है। तो ये हमारा एकदम फ्रेश मसाला रेडी है। अभी इसे साइड में रखते हैं। अब हम चलते हैं cooking के प्रोसेस में। इसके लिए एक पैन में ले लेंगे एक बड़ा चम्मच तेल और इसे अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल को हमें बिल्कुल इस तरीके से गर्म करना है, यानी कि धुआं उठने तक गर्म करना है ताकि तेल का कच्चा फ्लेवर पूरी तरह से ख़त्म हो जाए। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे मैरिनेट किया हुआ चिकन। गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम टू हाई रखेंगे और मीडियम टू हाई फ्लेम पर चिकन को तीन से चार मिनट तक फ्राई करेंगे, या फिर यूँ कहें जब तक चिकन के ऊपर बढ़िया से गोल्डन लेयर नहीं आ जाता तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। तो जैसे जैसे चिकन और अंडे पकते जाते हैं वैसे वैसे अंडों की चिकन के ऊपर बहुत ही अच्छे से कोटिंग होते जाती है। बहुत से मुझे कमेंट आ रहे थे कि जब भी हम चिकन खाते हैं दांतों में फंसने लगते हैं। तो फ्रेंड्स, जब आप अंडे और नींबू के रस से चिकन को मैरिनेट करेंगे ना तो चिकन हमारा बहुत ही बढ़िया टेंडर और जूसी बनकर तैयार होता है और बिल्कुल भी दांतों में फंसेगा नहीं, मतलब ये समस्या बिल्कुल पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। तो इसलिए इस तरीके से एक बार चिकन बनाकर देखिएगा, ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी। तो यहाँ पे चिकन को देखिए मुझे फ्राई करते हुए तीन से चार मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं चिकन के ऊपर बहुत ही बढ़िया गोल्डन लेयर आ गया है। चिकन हमारा बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गया है। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद करके इसे साइड में रखेंगे। अब एक कढ़ाई में ले लेंगे एक बड़ा चम्मच तेल और इसे अच्छे से गर्म होने देंगे। मैंने इस रेसिपी में सरसों के तेल का इस्तेमाल किया है, लेकिन आप कोई भी cooking ऑयल ले सकते हैं जो आप खाते हो, जो आपको पसंद हो।
तेल गर्म होने पर इसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून जीरा, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, दो छोटी इलायची, हरी इलायची और दो लौंग। इन खड़े मसालों को हल्का सा भून लेंगे। फिर इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज़ का ऐसे पतले लंबाई में स्लाइस किया हुआ प्याज। अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम टू हाई रखेंगे और मीडियम टू हाई फ्लेम पर प्याज को तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि प्याज का कलर बढ़िया से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। प्याज को फ्राई करते समय ऐसे बीच बीच में चलाते रहिएगा, मिक्स करते रहिएगा, जिससे कि प्याज हमारा चारों तरफ अच्छे से फ्राई हो और नीचे से एक ही तरफ जले नहीं। तो लीजिए फ्रेंड्स, प्याज हमारा बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गया है। आप देख सकते हैं इसका कलर बहुत ही बढ़िया गोल्डन ब्राउन हो गया है, है ना। तो बस प्याज को हमें इतना ही फ्राई करना है, इससे ज़्यादा डार्क नहीं करेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक, यानी चिकन को मैरिनेट करते समय हमने नमक डाला है तो यहाँ पे नमक हमें ग्रेवी के स्वाद के हिसाब से डाल देना है। अब हम नमक का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो यहाँ पे प्याज में मैंने नमक डाल करके दो मिनट तक और भून लिया है, जिससे कि प्याज हमारा फटाफट नमक की वजह से सॉफ्ट हो जाए। और अब हम इसमें डाल देंगे कुछ ड्राई मसाले। तो सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। ये तीखा कम होता है और इससे कलर बहुत अच्छा आता है। हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डाल देंगे। अब इन दोनों को अच्छे से मिला लेंगे और अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम एकदम लो रखेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे पिसा हुआ मसाला पेस्ट, जिसको हमने पीस कर कर रखा था। जार में थोड़ा सा पानी डालकर क्लीन करते हुए इसी में ऐड कर लेंगे। इन मसालों को वेस्ट नहीं करेंगे। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हम करेंगे मसालों की खूब अच्छे से भुनाई, क्योंकि जितने बढ़िया से आप मसालों को भुनेंगे ना फ्रेंड्स, उतना ही ज़्यादा डिलीशियस हमारी ये रेसिपी बनकर तैयार होगी। तो इसे ढक करके लो फ्लेम पर आठ से दस मिनट तक भुनेंगे। तो यहाँ पे आठ से दस मिनट हो गए मुझे लो फ्लेम पर मसालों को भूनते हुए और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मसाले हमारे बहुत ही अच्छे से भुन गए हैं। प्याज भी देखिए गलकर एकदम सॉफ्ट हो गया है, है ना, और मसालों से इस टाइम बहुत ही अच्छी सी खुशबू आने लगी है। तो अब हम इसमें डाल देंगे फ्राई किया हुआ चिकन और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, यानी चिकन को अच्छे से मसालों में मिक्स कर लेंगे और इसे ढक करके दो से तीन मिनट और हम लो टू मीडियम फ्लेम पर भुनेंगे। ऐसा करने से मिर्च मसालों का जो फ्लेवर है ना, चिकन के अंदर बहुत ही अच्छे से चला जाता है, जिससे कि चिकन का टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इसे भूनते समय ऐसे बीच बीच में ढक्कन हटाकर चलाते हुए मिक्स करते हुए भुनिएगा, जिससे कि चिकन हमारा चारों तरफ अच्छे से भुने और नीचे से एक ही तरफ जले नहीं। तो ऐसे बीच बीच में ढक्कन हटाकर चलाते हुए मिक्स करते हुए भुनेंगे और फिर से ढक देंगे। तो जब तक चिकन भुन रहा है तब तक गैस के दूसरी तरफ मैंने एक पैन में दो गिलास पानी चढ़ा दिया है गर्म होने के लिए, क्योंकि चिकन में हम ग्रेवी के लिए गर्म पानी डालेंगे, ठंडा पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो यहाँ पे दो से तीन मिनट मैंने भून लिया है चिकन को मसालों के साथ और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये सारी चीज़ें खूब अच्छे से भुन गई हैं, है ना। कलर देखिए कितना प्यारा आया है और पानी भी हमारा बहुत ही अच्छे से खौल गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे। तो पानी को इसमें गर्म करके ही डालिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि अगर आप इसमें नॉर्मल या फिर ठंडा पानी डाल देंगे तो चिकन का टेस्ट ख़राब हो जाएगा और कलर भी अच्छा नहीं आएगा। इसलिए पानी इसमें गर्म करके यानी कि खौला करके डालिएगा।
अब इन सभी को अच्छे से मिला लेंगे और गैस का फ्लेम इस टाइम लो टू मीडियम रखेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे ढक करके 15 से 17 मिनट तक पकाएंगे।
फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया है, उसे क्लिक करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो ऐसी ही सुपर डुपर डिलीशियस रेसिपीज देखते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।
तो 15 से 17 मिनट हो गए मुझे इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाते हुए। और ये लीजिए friends, wow look at this friends, हमारी सुपर से भी ऊपर टेस्ट वाली chicken curry बन के रेडी है, एकदम नए तरीके से, थोड़ा अलग डिफरेंट टेस्ट में। तो है ना, इसे बनाना बहुत आसान और देखने में जितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है ना फ्रेंड्स, यकीन मानिए खाने में भी ये सुपर डुपर डिलीशियस लगता है। तो अब मैंने इसमें थोड़ा सा कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया डाल दिया है और दो हरी मिर्च को बीच से चीरा लगाकर डाल दिया है। अब गैस का फ्लेम बंद करके इसे ढक देंगे दो मिनट के लिए, उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है हमारी सुपर से भी ऊपर टेस्ट वाली टेंडर जूसी chicken curry बिना झंझट वाले थोड़ा अलग डिफरेंट तरीके से नए टेस्ट में। तो देखिए ना फ्रेंड्स, इसे बनाना कितना आसान है और खाने में इसका टेस्ट वाव बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग लगता है। एक बार इस तरीके से आप chicken curry बनाकर देखिएगा फ्रेंड्स, इस रेसिपी के फ़ैन हो जाएंगे आप और सारे पुराने तरीके भूल करके हर बार chicken curry ऐसे ही बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को ट्राई करें, पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही एक डिलीशियस रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.